हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आप सभी अपना काम अच्छे से कर रहे हो ना? तो सबने अपना काम सुंदर सुंदर राइटिंग में करना है और समय पे करना है। तो आज हम क्या करेंगे? आज हम हिंदी की कक्षा में रिक्त स्थान भरो करेंगे। आप सबको पता है ना रिक्त स्थान भरो क्या होते हैं? जैसे हम कहते हैं ना इंग्लिश में फिलअप्स करते हैं हम, ऐसे ही हम हिंदी में रिक्त स्थान करते हैं, जैसे कि खाली स्थान को भरना। तो मैंने फर्स्ट नंबर पे क्या लिया है? ग, और उसके आगे मैंने खाली छोड़ा है, आगे मैंने लिखा है म। तो उसमें मैं अब कोई अक्षर भरूंगी तो मैं मुझे सोचना पड़ेगा मैं यहाँ पे क्या अक्षर भरूंगी कि वो शब्द बन जाएगा। ओके, मेरे ध्यान में आ गया है, मैं यहाँ पे क्या करूँगी, ग र भरूंगी तो क्या बन जाएगा? ग र म, गरम। वेरी गुड। आगे लिखा है च म, तो इसके साथ मैं क्या भरूंगी? वैसे तो मैं इसके साथ च म क चमक, क भर दूंगी तो क्या बन जाएगा? चमक। अगर मैं इसके साथ न भर दूंगी तो क्या बन जाएगा? च म न, चमन। तो हम यहाँ पे न भी भर सकते हैं और क भी भर सकते हैं। तो आप क्या भरोगे? आप दोनों में से कोई एक भर दोगे तो क्या बन जाएगा? चमन, चमन। आगे है क, आगे मैंने खाली छोड़ दिया है ल, तो मैं इसके साथ क्या भरूंगी? आ, तीन अक्षरों वाला शब्द बन जाएगा कमल। वेरी गुड। मैं यहाँ पे भर दूंगी म, तो क्या बन जाएगा? कमल। र म न, रमन। जैसे रमन किसी का नाम होता है, रमन। अब मैंने आगे भी खाली है और इसके पीछे भी खाली है, तो मुझे तो सोचना पड़ेगा मैं यहाँ पे क्या भरूंगी। तो बीच में लिखा है ट, उसके आगे भी खाली छोड़ दिया और पीछे भी खाली छोड़ दिया। तो मैं इसके आगे जैसे च भर दूंगी और पीछे र, तो क्या बन जाएगा? चटर। अगर मैं इसके आगे प भर दूंगी और पीछे र ही रख लूंगी तो क्या बन जाएगा? पटर। तो ये तो काफ़ी शब्द बन जाएंगे। ऐसे ऐसे ही बन जाएगा। अगर मैं यहाँ पे क भर दूंगी और पीछे र ही रह जाएगा तो कटर भी बन जाएगा। तो चलो मैं यहाँ पे क्या करती हूँ, प लिख देती हूँ बीच में है ट और यहाँ पे मैं लिख देती हूँ र। तो ये क्या बन गया? पटर। उसके आगे यहाँ पे तो खाली है, उसके आगे लिखा हुआ है ह ल हल। तो इसके आगे मैं क्या लिखूंगी कि ये कोई तीन अक्षर वाला शब्द बन जाए। अगर तो मैं यहाँ पे च लिखती हूँ तो बन जाएगा चहल। अगर मैं यहाँ पे म लिखती हूँ तो क्या बन जाएगा? महल। इसके आगे अगर मैं ट लिख दूँ तो क्या बन जाएगा? टहल। ऐसे ही बहुत सारे शब्द बन जाएंगे। तो ऐसे करती हूँ, मैं यहाँ पे म लिख देती हूँ। आप सबको पता है ना क्या बन जाएगा ये? महल। वेरी गुड। आगे है क ल, तो उसके आगे खाली छोड़ा हुआ है। अब मैं यहाँ पे क्या लिखूं? मैं यहाँ पे क ल, अगर यहाँ पे मैं श शलगम लिखती हूँ तो क्या बन जाएगा? कलश। अगर मैं यहाँ पे म लिख दूँ तो क्या बन जाएगा? कलम। तो मैं यहाँ पे म लिख दूँगी। क्या बन गया? कलम। उसके आगे है खाली छोड़ा ल क। तो अब मैं यहाँ पे क्या लिखूं? मुझे तो सोचना पड़ेगा। हाँ, याद आया। अगर मैं यहाँ पे प लिख दूं तो क्या बन जाएगा? पलक। अगर मैं यहाँ पे झ, झंडे वाला झ लिख दूंगी तो क्या बन जाएगा? झलक। अगर मैं यहाँ पे श लिख दूंगी, श छतरी वाला, तो क्या बन जाएगा? शलक। तो मैं क्या ऐसे करती हूँ, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ झ, झ झंडे वाला। सबको पता है ना झ कैसे लिखते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया झ, झ ल क झलक। तो इसी तरह से आपने घर पर इनका अभ्यास करना है और तीन अक्षरों वाले शब्द बनाने हैं। धन्यवाद।